प्रश्न छः, उचित गुणधर्मों के प्रयोग से निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। पहला, माइनस चार बटा सात गुना आठ बटा पंद्रह जोड़ दो बटा पाँच गुना माइनस एक बटा छः प्लस आठ बटा पंद्रह गुना माइनस तीन बटा सात। तो ये है प्रश्न। इसको क्या करना है, उचित गुणधर्म गुणधर्मों के प्रयोग से इसका मान निकालना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस चार बटा सात गुना आठ बटा पंद्रह जोड़ आठ बटा पंद्रह गुना माइनस तीन बटा सात जोड़ दो बटा पाँच गुना माइनस एक बटा छः। तो यहाँ पे हम क्या किए हैं, आठ बटा पंद्रह गुना माइनस तीन बटा सात को यहाँ पे लिख लिए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। देखिए प्लस में है ये आठ बटा पंद्रह गुना माइनस तीन बटा सात, तो इसको हम ये दोनों को यहाँ पे लिख लिए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये कौन सा नियम हुआ, इसको इधर यानी क्रम बदल दिए हैं, दो बटा पाँच गुना माइनस एक बटा छः को इधर लिख दिए और आठ बटा पंद्रह गुना माइनस तीन बटा सात को यहाँ पे लिख दिए, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बस क्रम को बदल दिए हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे क्रम विनिमय, क्रम विनिमय नियम से, कौन सा नियम से, क्रम विनिमय नियम से, बस ये दोनों का क्रम को बदल दिए हैं। अब देखिए आठ बटा पंद्रह माइनस चार बटा सात के साथ भी गुना हो रहा है और आठ बटा पंद्रह माइनस तीन बटा सात के साथ भी गुना हो रहा है, यानी आठ बटा पंद्रह यहाँ भी है, आठ बटा पंद्रह यहाँ भी है। तो आठ बटा पंद्रह को माइनस चार बटा सात के साथ गुना किया जा रहा है और आठ बटा पंद्रह को माइनस तीन बटा सात के साथ गुना किया जा रहा है। तो यहाँ पे आठ बटा पंद्रह जो है माइनस चार बटा सात और माइनस तीन बटा सात के साथ वितरण हो रहा है दोनों के साथ। तो इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे आठ बटा पंद्रह को हम कॉमन ले लेंगे, आठ बटा पंद्रह को कॉमन ले लेंगे तो हो जाएगा माइनस चार बटा सात जोड़ माइनस तीन बटा सात जोड़ दो बटा पाँच गुना माइनस एक बटा छः। तो देखिए आठ बटा पंद्रह इसके साथ भी गुना हो रहा था और इसके साथ भी गुना हो रहा था, तो आठ बटा पंद्रह को कॉमन ले लिए, तो आठ बटा पंद्रह जब कॉमन ले लिए तो माइनस चार बटा सात बच गया, तो उसको यहाँ पे लिख लेंगे कोष्टक के अंदर। फिर यहाँ पे जो प्लस का चिन्ह है ये वाला, इसको हम यहाँ पे दे देंगे। अब आठ बटा पंद्रह कॉमन हो गया तो क्या बच गया, माइनस तीन बटा सात, तो इसको तो माइनस तीन बटा सात को यहाँ पे लिख लिए क्योंकि आठ बटा पंद्रह कॉमन ले लिए हैं तो बचेगा माइनस तीन बटा सात, तो यहाँ पे लिख लेंगे कोष्टक के अंदर। तो ये कौन सा नियम हुआ, इसको कहते हैं, तो इसको कहते हैं वितरण नियम। कौन नियम कहते हैं, वितरण, वितरण नियम से इसको हम लिख देंगे यहाँ पे। तो वितरण नियम से आठ बटा पंद्रह कॉमन ले लेंगे तो माइनस चार बटा सात प्लस माइनस तीन बटा सात कोष्टक के अंदर हो जाएगा। अब यहाँ पे लिखेंगे आठ बटा पंद्रह, सात लघुत्तम लेंगे, ठीक है, सात लघुत्तम लेंगे क्योंकि भिन्न का जोड़ है, तो सात जब लघुत्तम लेंगे तो दोनों का हर भी सात है, देखिए सात सात का लघुत्तम सात हो जाएगा, यानी हर दोनों का बराबर है, तो हर जब बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख देंगे, तो माइनस चार और यहाँ हो जाएगा माइनस तीन। अब देखिए यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, ठीक है, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, तो प्लस माइनस क्या लिखेंगे, माइनस, प्लस माइनस माइनस होता है, तो माइनस चार माइनस तीन लिख दिए प्लस। अब यहाँ पे देखिए दो बटा पाँच गुना माइनस एक बटा छः। अब देखिए यहाँ पे गुना में है, तो गुना में है तो तिरछा काट सकते हैं, तो दो तिया छः हो गया, दो तिया छः काट लेंगे, छः है यहाँ पे, यहाँ पे दो है तो तिरछा काट लेंगे, दो तिया छः, तीन बार में कट जाएगा, तो हो जाएगा आठ बटा पंद्रह गुना, अब माइनस चार माइनस तीन क्या होगा, माइनस सात। देखिए दोनों माइनस में है तो जोड़ेंगे चार तीन सात और माइनस का चिन्ह देंगे तो माइनस सात बटा सात हो जाएगा, माइनस सात बटा सात प्लस, अब दो तिया छः काट दिए हैं तो ऊपर में क्या बचा, माइनस एक बच गया, नीचे में क्या बचा, पाँच तिया पंद्रह। देखिए गुना में है तो गुना कर लेंगे, पाँच तिया पंद्रह यानी माइनस एक बटा पंद्रह हो गया। तो आठ बटा पंद्रह गुना माइनस सात बटा सात प्लस माइनस एक बटा पंद्रह, यहाँ पे देखिए कोष्टक हटा दिए हैं तो आठ बटा पंद्रह क्या में है, गुना में है तो गुना का चिन्ह देंगे, कोष्टक के बाहर है तो कोष्टक हटाने पे गुना का चिन्ह आ जाएगा। अब इसको गुना कर लेते हैं तो देखिए सात बटा सात है तो सात से सात कट जाएगा, ठीक है, सात बटा सात है तो सात से सात कट गया, तो क्या बच गया यहाँ पे, तो आठ बटा पंद्रह गुना, अब देखिए सात से सात कट गया लेकिन यहाँ माइनस भी है तो माइनस एक बच गया है, यहाँ पे माइनस एक लिख लेंगे, जोड़ माइनस एक बटा पंद्रह, इस तरह लिख लेंगे। तो आठ बटा पंद्रह गुना माइनस एक प्लस माइनस एक बटा पंद्रह। अब आठ बटा पंद्रह को माइनस एक के साथ गुना करेंगे तो हो जाएगा माइनस आठ बटा पंद्रह जोड़ माइनस एक बटा पंद्रह, इस तरह लिख लेंगे। तो आठ बटा पंद्रह गुना माइनस एक हो जाएगा माइनस आठ बटा पंद्रह और प्लस माइनस एक बटा पंद्रह यहाँ पे है तो पंद्रह पंद्रह का लघुत्तम पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह पंद्रह का लघुत्तम क्या होगा, पंद्रह, तो दोनों का हर क्या है, बराबर है, तो हर जब बराबर है तो अंश में जो है उसको लिख लेंगे माइनस आठ। अब देखिए यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है तो प्लस माइनस माइनस लिखेंगे और एक लिख लेंगे, तो कितना आ गया, माइनस आठ माइनस एक, माइनस आठ माइनस एक बटा पंद्रह। तो माइनस आठ और माइनस एक होता है माइनस नौ, यानी माइनस नौ बटा पंद्रह हो गया, आठ एक नौ होगा और दोनों माइनस में है तो माइनस का चिन्ह देंगे, तीन से काट लेंगे, तीन तिहाई नौ, तीन पचे पंद्रह, तीन से दोनों कट रहा है, तीन तिहाई नौ, तीन पचे पंद्रह, तो इसका उत्तर आ गया माइनस तीन बटा पाँच। इसका उत्तर क्या आएगा, माइनस तीन बटा पाँच। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।